Hello guys, welcome to our channel mister Sunlight और SUNLIGHT के इस बेहतरीन और ख़ास एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरीज जो कि CSIR के अंदर आता है, उसने एक बाईपैप नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर तैयार किया है जिसका नाम स्वस्थ वायु रखा गया है। आप इतना ही मान लीजिए वेंटिलेटर तैयार किया गया है। और इस वेंटिलेटर की दोस्तों क्या खास बात है वो आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले मैं बता देता हूँ वेंटिलेटर यूजफुल क्यों है और अभी की सिचुएशन में कहाँ तक इसका यूज़ है। दोस्तों इंडिया में वेंटिलेटर्स अगर हम देखें, एस्टिमेट किया गया कि 48,000 से फिफ्टी एट थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड तक हैं, तो ये बहुत एक कम संख्या है। अगर हम देखें तो अगर कोरोना वायरस का जो स्केल है बढ़ जाता है, वैसे तो बढ़ेगा नहीं क्योंकि लॉकडाउन हम लोग अच्छी तरीके से फॉलो कर रहे हैं, कोशिश तो सभी की है कि इसको फ्लैट रखा जाए, अभी फ्लैट है, लेकिन अगर ये बढ़ता है आने वाले दिनों में तो वेंटिलेटर्स की जो अहम भूमिका है वो हमें दिखाई देने वाली है। और वेंटिलेटर्स आप समझते हैं कि एक बहुत ही हाईली कॉम्प्लेक्स मशीन होती है जिसे ऑपरेट करना भी उतना ही मुश्किल है, जिसे हैंडल करना और जिसे बनाना ही इतना मुश्किल है। तो आज के इस टाइम पर भी 36 डेज़ के अंदर दोस्तों काबिल तारीफ बात है, आ, इस टाइम, इस टाइम के अंदर जैसे अप्रैल से लगे हैं ये लोग और 36 डेज़ के अंदर इन लोगों ने क्या बना दिया है, एक वेंटिलेटर बना दिया है। बहुत ही कॉम्प्लेक्स अच्छा वेंटिलेटर है जो कि मॉडरेट और mild level Covid nineteen patient को ट्रीट करेगा। यानी कि मान लीजिए जिसे ज़्यादा कुछ, अ, इतने कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम नहीं है, अब पहले स्टेजेस में ही इसको क्लियर कर सकता है। तो उस हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और मैं पवन चंद्रा आप सभी के साथ हूँ, अ, इस एनालिसिस को लेकर आया हूँ आपके लिए। तो जो CSIR है नल बेंगलुरु में ये है, वहाँ पे इन्होंने स्वस्थ वायु बाई बायप मशीन डेवलप की है। और ये वेंटिलेटर की जो, अ, दोस्तों खास बात ये हो जाती है कि जब आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम है, वेंटिलेटर का काम क्या है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम जब आपको आ जाती है, यानी कि एक पेशेंट है अगर उसे ब्रीदिंग प्रॉब्लम आ रही है तो उसे वेंटिलेटर पर रखा जाता है ताकि उसकी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन फ्लो उतना रहे, ब्लड स्ट्रीम के अंदर ऑक्सीजन फ्लो, फ्लो की जो मात्रा कम हो गई थी उसको, अ, उस लेवल तक पहुँचाने के लिए वेंटिलेटर का यूज़ होता है। उसके लिए अलग-अलग टाइप्स ऑफ थिंग्स करनी पड़ती है, जैसे कि समझ लीजिए प्रेशर कितना रखना है ऑक्सीजन का और, और भी अलग-अलग चीज़ें। तो वो चीज़ सब चीज़ें इसके अंदर आती हैं। और एक बहुत छोटा कॉम्प, इसका मतलब जो, अ, एक सबसे बड़ा एडवांटेज है, मैं अगर आपको नीचे लेकर बताऊं, देखो यहाँ लिखा भी हुआ है, सबसे जो इसका बड़ा एडवांटेज है यहाँ पर मैं दिखाता हूँ आपको, machine is that simple to use, मतलब आसान है काम, अ, यूज़ करने के लिए, स्पेशलाइज नर्सिंग और, अ, विदाउट एनी स्पेशलाइज नर्सिंग, मतलब कि कोई ऐसी नर्सिंग नहीं चाहिए होती। दोस्तों खास बात क्या हो जाती है ना कि जो वेंटिलेटर्स होते हैं इनमें नर्सिंग मतलब इसको सीखने के लिए बहुत टाइम चाहिए होता है, कैसे आपको वहाँ फिट करना है, उसका मार्क्स किस हिसाब से प्रेशर रखना है और, और भी अलग-अलग चीज़ें हो जाती हैं दोस्तों कि आपको किस हिसाब से ऑक्सीजन जो एक्सटर्नल ऑक्सीजन कंसनट्रेटर आपने रखा हुआ है उस हिसाब से कैसे फ्लो करना है, और भी अलग-अलग, अ, चीज़ें होती हैं जैसे हिसाब से आपको ये समझना होता है कि बहुत कॉम्प्लेक्स है, डॉक्टर्स को भी होल्ड कर काफ़ी, अ, ट्रेनिंग लेनी पड़ती है पहले ऑपरेट करने के लिए। तो इसने क्या कह दिया कि यहाँ पे इसने क्या कहा है कि विदाउट एनी स्पेशलाइज्ड नर्सिंग, यानी कोई नर्सिंग की ज़रूरत नहीं है, यानी कि आप ये समझ लीजिए हम घर बैठ के भी इसे यूज़ कर सकते हैं और ट्रीट कर सकते हैं अगर हम होम क्वारंटीन कर रहे हैं और अगर ऐसा कुछ हो जाता है तो at that emergency situation we can also use that particular thing. और यहाँ पे क्या कहा है कॉस्ट इफेक्टिव, पैसा बहुत बचा है क्योंकि देखिए मेड इन इंडिया है, इंडिजीनियस है, आपके घर में बना है, सारे कंपोनेंट्स आपके घर में है। देखिए मेजोरिटी ऑफ इंडिजीनियस जितने भी जो मेजोरिटी कंपोनेंट्स हैं वो इंडिया के अपने घर के ही हैं। और उसके बाद बहुत ही इफेक्टिव हो जाता है कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स। और इस टाइम पर जब इंडिया के पास देखिए इक्विपमेंट्स की थोड़ी कमी है, हम मानते हैं, लेकिन अगर हम सोल्यूशन देखें तो बना रहे हैं। IISc Bangalore भी लगा हुआ है और ये भी लगा हुआ है, और इसने तो क्या बोलते हैं अभी काफ़ी ऐसी जगहों पे हैं जहाँ पे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी कहते हैं कि कुछ इनोवेटिव लाइए आप, चाहे आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप बनाइए, चाहे आप आ, कुछ वेंटिलेटर्स के ऊपर बनाइए, लेकिन इनोवेशन करिए। हमारे साइंटिस्ट और इंजीनियर्स को उन्होंने मतलब एक चैलेंज दिया हुआ है इस टाइम पर, तो और हमारे साइंटिस्ट और इंजीनियर्स को बहुत बखूबी ले रहे हैं। तो मेरा काम तो यही है कि आप तक वो बात पहुँचाई जाए, आ, क्योंकि मैं जहाँ तक देखता हूँ ना, देखता हूँ कि मेन स्ट्रीम मीडिया इस चीज़ को कवर ज़्यादा करती नहीं है, और करती भी है तो थोड़ा सा जैसे वो एक होता है ना, सौ न्यूज़ आती है तो सौ न्यूज़ में जल्दी से बिल्कुल दो तीन सेकंड में इस न्यूज़ को बोल देती है, जबकि इस चीज़ में ज़्यादा गौर करना चाहिए, क्योंकि अगर हम इन दिनों में पॉजिटिव रहें, मेंटल हेल्थ अगर हमारी पॉजिटिव रहे, तो उस हिसाब से एक बहुत अच्छा बेनिफिशियल हमारे लिए हो जाता है। क्योंकि ये देखिए इतने पचास दिन हो गए हैं और लॉकडाउन है, तो हमें अगर गुड न्यूज़ नहीं मिलती है, अगर हमें रोज़ ये पता चलता है कि केसेस बढ़ रहे हैं और इंडिया कुछ नहीं कर पा रहा है और काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं, तो ये एक बहुत बेकार बात हो जाती है। इसलिए मैं ऐसी कोशिश करते रहता हूँ कि आपको एक पॉजिटिव न्यूज़ दूँ, गुड न्यूज़ दूँ। तो आगे बढ़ता हूँ दोस्तों, आगे बात करूँगा कि इस प्रोडक्शन में इन्होंने क्या कहा है, CSIR NAL is in the process of taking it forward with regulatory authorities for the approval and extend approval and expected to get shortly. CSIR NAL has already initiated dialogue with major public private industries for its mass production. Mass production दोस्तों आप देखिए, आप इन्होंने तो एक प्रोटोटाइप बना दिया, इन्होंने क्या बना दिया, एक प्रोटोटाइप एग्जांपल दे दिया कि हाँ भाई ऐसी मशीन है, ऐसा इसका यूज़ है, हम इसको आराम से यूज़ करते हैं, कॉम्पैक्ट है, सब कुछ इसके फीचर्स बता दिए। अब उसे मास प्रोडक्शन करना है तो जैसे एक, जैसे एक वैक्सीन को ट्रायल लेते हैं, लेबोरेटरी में ट्रायल होता है, प्रोडक्शन तो एक कंपनी करेगी ना, एक फार्मास्यूटिकल कंपनी करेगी, वैसे ही इसका प्रोडक्शन जो है एक कंपनी करेगी और उसके लिए इन्होंने काफ़ी बातचीत, अब डायलॉग्स इन्होंने स्टार्ट कर दिए हैं। तो जो डीजी हैं CSIR के डॉक्टर शेखर सी मांडे, जो कि इनके चेयरमैन या आप समझ लीजिए CSIR NAL team which has enabled a spin off technology. इन्होंने 1998 में भी एक इंडिजिनसली एक ऐसा ही इक्विपमेंट बिल्ड किया था, आ, मतलब ये दूसरा था, लेकिन ऐसा जैसे आप, आप जानते हैं परसों एलेवेंथ मई को जैसे टेक्नोलॉजिकल डे था, वैसे ही आ, इस टेक्नोलॉजी डे में इन्होंने क्या बिल्ड किया है, ये वेंटिलेटर बिल्ड किया। तो ये बहुत खास बात हो जाती है कि टेक्नोलॉजी डे में ये ऐसी चीज़ें करके ला रहे हैं, खुशी की बात भी है दोस्तों। अच्छा, अगली बात जो है दोस्तों ये है कि ये जो डायरेक्टर हैं C CSIR NAL के, ये डायरेक्टर हैं, पहले वाले चेयरमैन होंगे शायद से, तो श्री जितेंद्र जे यादव, इन्होंने कहा है कि ये जो वेंटिलेटर मशीन है ये ट्रीट करेगी मॉडरेट, यहाँ लिखा हुआ है देखिए, मॉडरेट और mid stage severe COVID nineteen patient which does not require incubation and invasive ventilation, यानी कि जिनको ज़्यादातर ऐसा कुछ जो अभी ज़्यादा इनको अफेक्ट नहीं किया है, लेकिन थोड़ा बहुत अगर अफेक्ट है, क्योंकि देखिए हर किसी के लिए आप एक बिल्कुल कॉम्प्लेक्स मशीन ही ले सकते हैं। वेंटिलेटर एक इज़ मोर कॉम्प्लेक्स मशीन। अभी जो अभी ये जो आ रही आई है ये थोड़ी सी एक थोड़ा सा कम कॉम्प्लेक्स मशीन है, और इस हिसाब से अगर हम देखें तो ये ट्रीट कर सकती है मॉडरेट लेवल को, मैंने स्टार्टिंग का वीडियो में बता दिया था आपको। तो इन्होंने कहा कि अब जो सक्सेस है इसकी वो किसे कंट्रीब्यूट की जाती है, यहाँ पे बहुत सारे साइंटिस्ट का नाम लिया गया है, जैसे doctor C M Ananda, head electronics department, doctor Amar Amar Narayan D chief medical officer NAL, doctor Viren Sardana respiratory psychologist C S I I G I B, और ये बहुत सारे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने इस कोविड नाइन्टीन रिस्ट्रिक्शंस के बावजूद होकर भी डॉक्टर्स हमारा काम कर रहे हैं, पुलिस वाले अपना काम कर रहे हैं और साइंटिस्ट भी दोस्तों अपनी जगह अपना काम कर रहे हैं। और हमारी भी ये ज़रूरत बन जाती है कि हम भी अपने घर में रहें, इस लॉकडाउन को पूरी तरीके से फॉलो करें, क्योंकि देखिए आप बाहर जाएंगे अभी कोई काम ऐसा हो नहीं रहा, स्पेशली अगर मैं कहूँ छोटे बच्चों के लिए या फिर जो लेडीज़ हैं उनके लिए, आ, तो इस टाइम पे घर में रहना चाहिए। आप जितना कोशिश हो वर्क फ्रॉम होम करिए। तो ये मेरी एक तरीके से थोड़ा सा ऐसे ही मैं अपना सजेशन जैसा सजेशन क्या दूँ मैं, मतलब ऐसे ही बता रहा हूँ, थोड़ा एक्नॉलेज कर रहा हूँ। तो जो यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि जो डॉक्टर्स हैं, जो डॉक्टर अमर अमर नारायण जिनकी मैंने अभी बात करी थी, और चीफ मेडिकल डॉक्टर, इन्होंने यहाँ पे देखिए ये कर भी रहे हैं। देखिए यहाँ पे ये लगा रखी है मशीन और ये वेंटिलेटर मशीन है, यहाँ पे ऑक्सीजन की सप्लाई हो रही है। तो ये ऐसा ही कुछ सिस्टम होगा कि देखिए अब ये ऐसा लग रहा है जैसे घर में ही बैठे हैं, जैसे घर में चारपाई लगी हुई है और यहाँ पे जो डॉक्टर हैं दूसरे वो काम कर रहे हैं। तो दोस्तों हमारी जो खास बात यहाँ पे ये बन जाती है कि ऐसी मशीन्स हैं, ऐसी मशीन्स की ज़रूरत है। अब देखिए IISc BANGALORE ने भी किया और इन सब चीज़ों, तो हमें यही रहना है कि हाँ हमें यही कोशिश होनी चाहिए कि हम ऐसी पॉजिटिव न्यूज़ सुनते रहें और ऐसी पॉजिटिव न्यूज़ मैं आपके लिए लेकर आते रहता हूँ दोस्तों। तो ये तो एंड ऑफ द एनालिसिस है कि क्या है ये मशीन और किस हिसाब से काम करेगी। आ, क्योंकि देखिए एक कोरोना वायरस अगर एक डिजीज़ है तो ये कहीं ना कहीं निमोनिया जैसा कंसिडर किया जाता है कि यहाँ पे आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स आती हैं और अच्छा नहीं होता एक एल्डरली पीपल के लिए, एक पचास से ऊपर साल के एक बुजुर्ग व्यक्ति के लिए एक ऐसी डिजीज़ वो होल्ड नहीं कर पाता। तो वेंटिलेटर का यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल बन जाता है दोस्तों। और इस इंपॉर्टेंट रोल को देखते हुए एजेंसीज लगी हुई हैं। तो this this all for the analysis. और मैं चाहता हूं कि आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिए। क्या जाता है सब्सक्राइब करने, ऐसे टुक तो करना है आपको, सब्सक्राइब हो जाएगा वो। और लाइक कर दीजिए अगर आप सब्सक्राइब कर चुके हैं, शेयर कर दीजिए, आपका लगता है कि ये नॉलेज स्प्रेड होनी चाहिए तो उस पर शेयर कर दीजिए। और थैंक यू देखने के लिए, thank you and have a nice day ahead. This is all for the analysis. Bye bye, see you later. Stay safe and stay healthy in your home only. जब तक आपको ज़रूरत ना हो तब तक बाहर मत जाइएगा। Thank you.